Hello student, welcome to my YouTube channel Excellent Success Group. तो स्टूडेंट आज हम डिस्कस करेंगे class 7 में chapter number 5 line and angles की एक्सरसाइज 5.1 का क्वेश्चन नंबर 7। क्वेश्चन नंबर 7 में हमें दे रखा है can two angle be supplementary, क्या दो एंगल सप्लीमेंट्री हो सकते हैं if both of them are acute. दोनों के दोनों क्या होने चाहिए, एक्यूट होने चाहिए। तो देखो स्टूडेंट, पहले सप्लीमेंट्री का मतलब क्या होता है। सप्लीमेंट्री का मतलब है कोई भी दो एंगल जिनका सम कितना होना चाहिए, 180 डिग्री होना चाहिए, तभी उनको हम क्या कहेंगे, सप्लीमेंट्री कहेंगे। तो यहाँ लिख देता हूँ मैं, if two angles are supplementary their sum is 180 degree. दोनों का सम क्या होना चाहिए, 180 डिग्री होना चाहिए। हमारे पास तीन सिचुएशन है, दोनों एक्यूट होने चाहिए, दोनों ऑब्ट्यूज, दोनों राइट एंगल। इनको हम एग्जाम्पल के थ्रू समझते हैं, ठीक है। हमें मालूम है एक्यूट एंगल वो एंगल होता है जो 90 से कम होता है, लेस देन 90 डिग्री। तो मैंने कोई भी दो एक्यूट एंगल ले लो अपनी मर्जी से, कोई भी 90 से कम होना चाहिए। मान लो एक ले लिया हमने 80 डिग्री, दूसरा ले लिया 85 डिग्री। और सप्लीमेंट्री का मतलब है दोनों का जो सम है, दोनों एंगल का सम 180 डिग्री के इक्वल ही आना चाहिए, तभी वो सप्लीमेंट्री एंगल कहलाएगा। दोनों को सम करके देखा, 85 एंड 80 इक्वल किसके आना चाहिए, 180 डिग्री की। प्लस किया 5, 165 डिग्री के एंगल निकल के आया। क्या दोनों साइड बराबर हमारी? दोनों साइड बराबर नहीं है। अगर हम दोनों एक्यूट एंगल लेते हैं तो 180 डिग्री के आता ही नहीं है इक्वल, तो ये कंडीशन तो पॉसिबल ही नहीं है, it's not possible. कब? जब हमारे दोनों एंगल क्या होंगे, एक्यूट होंगे, तो ये तो पॉसिबल नहीं है। सेकंड कंडीशन, ठीक है, इसके लिए भी क्या लेंगे, सेकंड में बोला ऑब्ट्यूस होने चाहिए। ऑब्ट्यूस का मतलब होता है कि दोनों एंगल हमारे ग्रेटर देन 90 डिग्री होंगे बट लेस देन 180 डिग्री होंगे। कुछ भी ले लो आप अपनी मर्जी से, जैसे कि मैंने एक ले लिया 100 डिग्री, दूसरा ले लिया 110 डिग्री। आप ज़रूरी नहीं ये नंबर लेने हैं, 90 से ज़्यादा 180 से वो हम कोई भी नंबर ले सकते हो, चूज़ कर सकते हो, जो आपकी इच्छा हो, ठीक है। दोनों को ऐड करके देखा हमने, क्या 180 डिग्री के इक्वल आ रहे हैं कि नहीं आ रहे। दोनों को जोड़ा, कितना है 210। ये दोनों तो बराबर ही नहीं आ रहे। अगर दोनों बराबर ही नहीं आ रहे तो ये सप्लीमेंट्री एंगल नहीं कहलाएंगे और ये कंडीशन पॉसिबल नहीं हो पाएगी, ठीक है। लिखेंगे it's not possible, ऐसा पॉसिबल ही नहीं क्योंकि दोनों का सम 180 डिग्री आ ही नहीं रहा। अगर 180 डिग्री नहीं आ रहा तो सप्लीमेंट्री भी ये नहीं होंगी। क्लियर।
तीसरी कंडीशन बोला राइट एंगल होना चाहिए। राइट एंगल का मतलब होता है 90 डिग्री, दोनों एंगल हमारे 90 डिग्री के ही होंगे, यानी पहला भी 90 डिग्री दूसरा भी 90 डिग्री। चेक करते हैं, 90 प्लस 90 दोनों का जोड़ कितना होता है 180, इधर भी कितना है 180, दोनों साइड हमारी 180 180 बराबर आ गए हैं, तो इसका मतलब ये कंडीशन हमारी पॉसिबल हो सकती है। ठीक है, यहाँ लिखेंगे they are supplementary angle. ठीक है, तो ये पॉसिबल हो सकती है, दोनों राइट एंगल होंगे तो। ये हमारा एग्जाम क्वेश्चन नंबर 7 यहाँ पे कंप्लीट होता है। अब हम डिस्कस करेंगे क्वेश्चन नंबर 8 को। तो स्टूडेंट क्वेश्चन नंबर 8 में बोला गया है an angle is a greater than 45 degree, कोई एक एंगल है जो 45 डिग्री से बड़ा है, is its complementary angle greater than 45 degree. अगर उसमें उसका कॉम्प्लीमेंट्री एंगल निकाला जाए तो तीन ऑप्शन हमारे पास, वो 45 डिग्री से बड़ा होगा या 45 डिग्री के बराबर होगा या लेस देन 45 डिग्री के होगा। तीनों में से कोई एक आंसर होगा इसका। चेक करते हैं, हमें बोला गया है कॉम्प्लीमेंट्री पहले वर्ड, पहले मैं इसका मतलब समझा दूं। कॉम्प्लीमेंट्री का एंगल का मतलब क्या है, कोई भी दो एंगल होंगे दोनों को जोड़ने पे 90 डिग्री आना चाहिए। ठीक है, दोनों को जोड़ने पे 90 डिग्री आना चाहिए। ये फर्स्ट एंगल है, ये सेकंड एंगल है। तो मैंने मान लिया let first angle, पहला एंगल बोला गया है ग्रेटर देन 45 डिग्री से है, ग्रेटर देन 45। ठीक है, अब 45 से बड़ा कुछ भी ले लो आप, 46, 47, 48, 49, कुछ भी आपकी जो इच्छा है। ठीक है, इसको हम एग्जांपल से करेंगे ताकि आपको इजीली आंसर मिल जाए, समझ में आ जाए। तो आप चाहे 50 ले लो, 46 ले लो, 47 ले लो, 49 ले लो, आपकी मर्जी है। मैंने ले लिया 50 जो कि 45 से ज़्यादा है। पहला एंगल हमें मिल गया, दूसरा एंगल हम निकाल लेंगे। यहाँ पर रखा मैंने 50 डिग्री, सेकेंड एंगल हमें मालूम नहीं है, चलो देखते हैं सेकेंड एंगल क्या आता है। पॉजिटिव का है, दूसरी तरफ जाए किसको आ जाएगा माइनस का, कितना आया 40 डिग्री। सेकेंड एंगल कितना है 40 डिग्री। अब जो 40 डिग्री का एंगल है, क्या ये 45 से ज़्यादा है? नहीं, ये ऑप्शन फेल हो गया। क्या 45 के बराबर है? 45 बराबर, दूसरा फेल हो गया। क्या 45 से कम है? हाँ, डेफिनेटली 45 से कम होगा। तो स्टूडेंट यहाँ मैंने मेंशन कर दिया था कॉम्प्लीमेंट्री एंगल would be less than 45 degree. अगर इसका दूसरा कॉम्प्लीमेंट्री एंगल होगा 45 डिग्री से कम होगा। इसी के साथ हमारा क्वेश्चन नंबर 8 यहाँ पे कंप्लीट होता है। उम्मीद करता हूँ स्टूडेंट आपको क्वेश्चन समझ में आ गया होगा। अगर आपको वीडियो पसंद आए तो वीडियो को लाइक करें, शेयर करें, कमेंट करें और इस चैनल को जरूर सब्सक्राइब कर लें।